कच्छया एगार मां पर्णि सम्पुर्ण बिद्यार्थी भाइबेनी अर्लाई मेरे येस यूट्यूब चानल ड्रीम्स लर्निंग जोन्मा स्वागाच्छ आज अको मैस वीडियो मां कमपल्सरी कच्छया एगार को कमपल्सरी इंग्लिश को इसको लिट्राच्डर सेक्षन अंतरगतर द्रामाा वने आकट प्ल Εरु ओ मददेमा सबंद पोई लो प्लेई ट्राइफ़्स को बारेमा जिसको लेखेक को बारेमा एस कथा को चानी बैक्ग्राउंड को बारे मैं इस कठा को छानी कि पोइंट शरूर की पोइंट शरू तो तो ते गरी एस जून नीँ खथा प्र चेंडरा शृति Train डिटेल्द सम्वरी ले रहा मा इस वीडियो मा वो पसतित भाय कुछु और अरको वीडियो मा चाहिने मा एस संग समान्दीत या एस जुन यह एक्स्प्लीन गहरने चयो और को वीडियो मा नेक्स्ट वीडियो मा आज को एस वीडियो मा चिर्फ ड्रामा को भारी मा इसको दानकारी को साथ सते इसको डिटेल संबरी चयानी मा बताऊना गैड़े का चुछ किरपे एस वीडियो लाई पुरा यर दिन होला एस ड्रामा ट्राइफल्स ड्रामा लाई पुर्ण बन्दा अगाड़ी एस ड्रामा को लेखक वर लेखी का सुसान ग्लास पेल को बारे माँ कही फोटो इन्फोमेशन माँ शेयर गरना को रहे रहे चो सी वाज बर्न इन 1876 मा खोग जन्मा अठार से च्वया तर मा अधर बाय गोथियो सी वाज बर्न इन 1876 रजें इन देवन पोर्ट रह यो यू इस शे को यो अई यू आववा बननी ठाउं को यो देवन पोर्ट बनी ठाउं मास नी माः को मा अर्ग किना भाय भगो मा वार को जनमा खास एज एजू का था एजू एजू मा गोगा घयो यू एजू अमेरिकन राइटर भणद की वगण हो रवाला मी फेमिनिस्ट वर भान शिंदेछा हो है she is also known as a feminist writer and she is also called a playwright who writes dramas drama अरू लेखने बाँचे दुसला अमी playwright बाँचम उनी प्ले राइट हुन तस्ते गरी nobelist हुन तस्ते गरी journalist हुन र एक्टरिस बने बाँचे फर्स्ट मां वाले आपनो graduate school आई ग्राइटिएशन सर्क है पैठिभाआ पाँचा करें बाँचाने वह Bubba क्याने स्गम कभाणार भा-टर्स्टक्याज राइटिश्ट को छुन पेसाल माई चुन राइटिंग क्यार मां हुन जुन राहतिंच पैसा वाले अंगानो वो त के ड्रामा आर्मार मावाने अक्तिङ पना तो वाहा न एक्टिया क्ो भी जा आ एक्ट्र ज Prof. आ नाट्रिस पोट एक चीणुल teen अपनों जोन फिलोशफिंग विष्येमा प्राप्त आदिखाने प्रेटी आपने अपने पेशंदी प्राप्त om your sister को लाई गोना और हिरियो देस मोई नास डेली को लाई चिन वाले तेजिए निदेली मेगेजीन डेली नीस टेपर को लाई चिन वाले यो मोडर केस रू कावर गरना उंठियो बीप्र की पर्शुट और केयर अलिए रैटर गारी शी पॉब्लिस्ट फिप्टी शोर्ड इस्टोरीज उगा को चैनि पचाश ओड़ा जोती छोटा कथा रू पॉब्लिस्ट बायका चैनि तिस्ते गरी रोट नाइन नोबेल्स नोबेल रोट एकनु बायको चैनि फिप्टीन प्लेज एन पंद्रवोड राजें नाटा करू व बायग्राफिय माले रेखने बायको चैनि तिस्ते गरी शी वाज मैरीड तू जर्ज कुक करमा चैनि जर्ज कुक संगा माले बियाया गरनु बायो जर्ज कुक अन्टेस्पशी चैनि प्लेज कुक संगा मिले रहा जर्ज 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 औला पीषमा जब माना को मिर्त मैं भाई था काव चाव से में बाई्यगू मीलिए गर टो सिपसे काव सिकाना को अ तरन हो एग बैद को बैद साना को पर दो सिडिकर न भाई मंगुलुख का और। न बालब सेकते है उतका अरो हम थाए था and she died of pneumonia on July 27, 1948 so our themes are the glory of the Concord is her first novel that was published in 1909 1909 published by the Concord is her first novel that was published in 1909 the other works are famous works are Brooke Evans 1928 published by the author Fugitive Returns Ambrose Holt and Family 1931 and Ellison's House 1930 the Pulitzer Prize won Pulitzer Prize for drama in 1931 oh yes drama ko baare maa yodham pata khari yodrama okay so about the play play ko baare maa yodham musta yodham the play is loosely based on murder of John Osak which glass fell reported on while working as a journalist which glass fell reported on while working as a journalist on December to 1908 jun gaatna chani yodham December to 1900 ma thiyo bhaay ko thiyo jaha chani Waseks wife Waseks ko wife la chani jun dos lagaay ko thiho ki Margaret reported to the police that and unknown khaas ka di yoyow Waseks wife Margaret lai chani jn abhi yojami yodham dho shithra hae ko thiho jas lhe first maa police laa report gharna bhaay ko thiho tiyo unknown person why kya bhaay ko thiho kwaas to report gharna bhaay ko thiho autapraartti tiyas autapra ko bishima ma baan dah ghari that an unknown person broke into broke into their house and murdered John Osak with an axe johan osak lai chani एक जना अपरिचित बेक्तिले चानी बंचरले इरिकारा मार्यो बाहरा रिपोर्टिंग गौना भाको थियो Margaret ले, वाइल सी स्लेब्ट विट नेक्स्ट विम्रा जबकी त्यस्वेला माचानी वहाँ चानी अपनों अपनों अजबन संगई बेदमा अनूं थियो Margaret was arrested for the murder a few days later at John's funeral John को funeral पाषी के दिन पाषी Margaret लेशन के गरे arrest गरियो तो अत्या को चानी आरप मा So, Glassville followed the story closely and reported on its development filling a total 26 stories on the case over the course of Osak's arrest and trail Just BCMA's when was in Osak's arrest, trail, this is ahtya को BCMA's chani Susan Glassville's story report अटायर पारनू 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 निचियो Initially, Glassville's reporting painted a rich portrait of Osak as a tough and cold-blooded woman Bradley. Wasak लाँ पारना पारन पारनू। पारनू पारन। रिन थाली कैपल अगी के बिन बिन बीटन अर्थ चून पर चून पराइब नियू है उनको और को अर्को को लगी जून मैटरील कोलेक्शन गरनी करने वां लॉन जून जाग थो वसेख फैमली को फामौ बढ़ मॉस बिजिट गरनी को यू और तून शिफ्टेट रमाल आफ तोन गरनी को तून तून गरनी को यू तू थिटर रिटेचेट सेड़् नग्रेड करें देसके देसे तरहले करें आदेसरों आजमें देसे तरह नार था देसे कर दोर्य एकये नियू नियू देसे हुड हे एफ। जर्नालिस्ट को रूप में काम गोना चारनु भायो रा फिक्शन राइटिंग तिरा वाचानी लेखन कारे तिरा लागनु भायो तिस्टे गरी after Vosak's conviction so Glasspell resigned or position as a journalist to write fiction in April of 1903 Vosak's case was retired after the jury failed to return an unanimous decision she was released and able to return so this is a god the lawmen in trifles are inspired by original investigator Mr. Hale's character is Gaspel's creation his name is possibly derived from one of the Indianola farmers who are formed at the Vosak trail so this is the background of the story of the drama trifle after that all year after trifle success so trifle glasspell turned the play into a short story retitling it a jury of her peers a jury of her peers trifle drama glasspell used third person limited omniscience to express the point of view of Martha Hale a jury of her peers that's okay yeah boy yeah boy I'm listening to the story go I'm listening to the drama background now we are in historical context so feminism feminist type of writing in the early 20th century focused primarily on practical achievement the feminist practical achievement towards the relation of the legal equality particularly the fight for women's right to vote and equal employment in the early 20th century the feminism to currently this feminist movement is called first wave feminism is that the writers in practical support work do this will occur this kissing was in the movement lamby first wave feminism marines are a sure goes in your first wave feminism and it introduced the issue and goals of feminism into many conversations and social circles for the the first time so political activist campaigned for uh women suffer as a vote right to vote right the right to vote collides in campaign and everybody got it through marches and protest but the issues of feminism extended into a literary era the feminism was in this new issue which are your site because season are open they can tell you the artistic experiment you they can tell you as well as susan glasspell's work addresses larger issue of inequality than the legal agenda proposed by first wave feminism लेखे गो थियो बने New York City जहां अचाने लेखे गो थियो यह प्लेश चाने New York City हो बने विन पॉब्लिश बनाहे 1916, फर्स्ट पर्फोमेंस बाइद प्रविनेंस टाउन प्लेर समाकाई थेटर कम्पनी गुरूप लेखे पहलो यह पर्फोमेंस गरे को थियो जिस्टे गरी लिट्रारी प्रियोड मनेको मोर्निजम भायो रा फेमिनिस्टिक टाइप राइटिंग भायो फेमिनिस्टिक ड्रामा भायो फेमिनिस्ट ड्रामा भायो तिस्टे गरी सेटिंग मनेको राइट्स फामाउस रूर युनाटिल स्टेट अमेरिका को U.S.A. को रू फिर सिर्थ नोली कुरते शाए तर वासे व क्या ऑंत। फिर से सदस्थे अवान। जैट पौँट मुरॉड सागने कान। अमले यह लेचन के जा इंच रूव दिन चा मॉडरिंग आर आजबेन जोन राइट ओके जो एंटागोनिस्ट बनेगो द पार्टी आर्कल स्वासाइटी यह मल जोन्मिनेटिट स्वासाइटी जोन अमेरिका को त्यस्ताका को त्यस्ट बिला को त्यों चैनी एस ड्रामा को च जिल्डा को चैनी जोन जिल्डा में गठना कर च है तैसली आरिकल D Marko चैनी यह लोस्ताओ को मेल चोव निश्टतर, पुरुस बादी, धारहन अंगाल नियो, पुरुस परधान, तो छ निम, मेल डोमिनेतद टाइप उफ आफ चैनी क्राक्टर हो, जोर्ज एंडरसन, या ओला व चो नियो, मेल आला किसी गरनी, मेल आले अलचनी, इंफ्यरिय अधानी, तेस तु नियो आ को तेस जिल्ला को छानी उड़ा प्रमुक्षानी कारे कारे अधिकरे तुँँँँचा उचको पोस्ट न्तियो एचीफ एजुकेटिव अफिशर हो अनी इस मिडल एज़ेट मैं वीज आर्ड आउस अफ दिजीज तो एग्जामीन देग्जामीन देग्जामीन देगाटना ते जोन राइट को जोन मर्डर केश सा तेसे को इन्वेस्टिगरने इन्वेस्टिगेशन गरने सिल्षिला मा पीटर्स पन त्यां आया काँँचा और को छा मिसेज पीटर्स यहाचनी हेंडरी पीटर को वाइफ एज़े इस दा वाइफ तो दा शेरिफ Mr. Mr. Peters and Mrs. Peters is new in town she is sympathetic to the emotional plight of Mrs. मिस्स रिटर मात्विप क्यां में स्काहि क्यान रोलाइस क्या ठालआसन। और स outta अमेंजमी पीने मिस्स रिटर मैं रोल की अन्यमन। भुदॡवद स्काहि पर भुदुदुवाद से साहनस। यद मे भुदि लेविस हैल ब्यू लेविश is a farmer and he is the neighbor of Wrights, the Wrights Mr. and Mrs. Wright, Mr. and Mrs. Wright, जुन ड्रामा मा एपियर होने न, तरह मेन कथा चाने, Mr. and Mrs. Wright के बारे माँचा, जुन मेन स्टोरी मा, मेन इबेंट अरू, तिसे मा जन्ते जुई पात्र अरुगो चुन जो गटना चुन, murder case बाको चाने, तिसे मा आधारे चाने Mr. and Mrs. Wrights, he enters the Wrights house to use the telephone, yes, where he finds Mr. Wright strangle and he is, his wife acting worriedly, see, Mr. Wright को करमा, चाने करमा, पुगने करमा, काइप कामबस, तिसे मिच जुई पात्र अरुगो चाने चाने, मुगणा करमा, तिसे मिच पात्र अरू, तिसे मिच बाचाने, तिसे मिच बास बाचाने, तिसे मिच बारे चाने, अहीजते हापहँ हाँ होच.. पहील पतलागन बेकठी बहने को हैल हाई Mrs. Hale, होल को वाइफ हने so she's a wife of, she is a wife to the farmer Lewis, Lewis Hale, Lewis si Hale- L水 हेल को वाइफ हो, she knows Mr. Raydoe, Mr. Raydoe Mrs. Raydoead senhor, व्यूरी रीजुनі, जुनों मिनी फोस्टर थी ने चानी जुन मेरीज बन्दा अगार्ट देहिको उन्ने साथी बन्ने साय देहिको लामो समय देहिको साथी from being she had become Mrs. Wright and she dislike the chauvanism sound by male around her जुन चानी महाळे कार चानी मन प्रावण हमनों नहीं हेर पुरूस बादी पुरूस टाइप पुरूसली जुन किसम को बिवारे कोशा मायला अवा प्रती Cache तुच व्यवार गराच्च तुछ तुक्षक्षिन उनी रुख्षिन अथी उनले तुक्षक्ष मन्पारदेन ना और कुछ अब जोन राइट जोन चानी अम्रो ड्रामा मा यह कारक्टर विजीबल होदे ना जो अफिस्टेज कारक्टर हो जसको नाम जसको भारे मा आनी चानी और कारक्टर मार्दें बड़ा थाप ऊचानी अब उसके अफिस्टेज की बाता है पहला सुर्मा का विक्तिम को विक्तिम आप नोर्डर से अटक अए शूर में उसको अत्याब आया को जोन राइट को and then of stage character the story in revolves around the motive of his mother and the story चानी कियमा गुंजा नहरी एला मारन को कारण की बता इंता motive पतला ओना motive पतला ओना उजरेका उचान इंवेस्टिगेटर चाले ही इस फार्मर हुए हाज निग्लेटिद इस वाइबस एपिनेस टाइम है अगेन जुन अली रुखो किसम को ही हार्ड चानी स्टोन हार्टेड टाइप ओना मैं थियो जोन राइट है अली किती है अली किती मही लाला डॉमिनेसन गरने है फीमल क्यारक्ट्टर अपसनी हुए है सो इस वाज मिनी फॉस्टर भीफरर हार्मरीज महाला इली अ वह अली छे निग्वाई और मिनी फॉस्टर बाने चिनिन थे है जैन-, जैना, तीस वाइट पर्षो अहारी को १ी सिप्थर अ ज़ातेट है, मिनी इह स्वारी इनना, मिनी भान से प respons निजीतस ही राइ में फोस्टर हो तर पाचिये अजमन को न रचिन रास्ट नेम बाट अनलाई Mrs. Wright माने रचिनाच शी इस शी इस शी इस आड वोमेन अद शी इस अड वोमेन अद शी इस अड प्राम सस्पेक्ट अप्र इंवेस्टिकेशन रा वनी चैनी अड़ा मुख्या भीक्ता हाँ मुख्यस इन संखा गरिये को बेगती हो जोन मुटर केश को Mr. Wright को हम इस श्की को To The Play begins in a gloomy kitchen अच ні साड जिए को आछानी केवन के वाने लाइस वाने वाने लाइस थी प्राम ससा्यों का मुख्या मुख्या राचैनी अखानी केमा था आकर शीनर्क एहलो की पारामीज अखाली नेगलेडिड प्राम है अड़ा भूमेने वाने साड याया jan अवान्राइड को अल साला है जुन तागी एको और छोडी एको और कोईपी न भयेको तो आपर आपर आप लिए सो फाम हाउस को लाँ कीचेन को पोईलो सीन भीगिन शुरूंच there are signsh of... ते लाइ अगारान नियूट का मोर भू भूने नियूट का बदाउ के काम जो जो भणीस हो डिस अरू같व हो नोख़ जो र apresent एका रही दे enhanced अरा ना रिकाए का परी आंस Conrad काउंटर अगे, अब दे टावल अरू, भाना को राडू, अता उती एठीके जनी, ते मेशी टाइप को वाल कि नोमिला एक न राखे को आवस्ता शार ते किछेन मा, ते शेरीफ, शेरीफ, अनिको, अमिया दा मिस्टर पीटर्स भानी जा, मिस्टर पीटर्स, ते शेरीफ, ए E N D E R S O N, अनिको, सवंधः फस्त मा, किछिन मा, कोकसको एंट्रे उंचा बन्दा खरी, शेरीफ को, काउंटी एटर्नी, रहेल, ते लिजना यो पूरू printing, पूरूस हो उरू जानि, पीटरचे शेन सवंधः फर्स वान, ते शेरीफ, मिस्टर पीटर्स, अन् जोनर हेल चाहने अलिगिति अगल टाइप को तर्पार्शन चाहर मनी जर्ज अंडर्सन कॉंटी द अ कॉंटी अत्रोन ये यौंग भकाय यौनि या उन्टरसन चैनल भका यौंग ताइप को चैनल अर्टिश रहन किचन में बाया को चुना इस्टोप चाह तो इस्टोप ती रहा उने रो जांचन शुरुमा ए रूम में शीर शेके पाशे गो क्लोस तु दा किचन इस्टोप तु वाम आप okay mrs. Peter's अंतीस पाशी रह जाब ऑशी पितर सीर से काशी और को दुजान केची रहा उर्पन ती शाविलार। महेला रूँ, मिस्ट्रुमा तु पाशी तु आर वाम तु दा को शेरीफ को वाइब इसे अगरे शिज वेरी और नर्ववस। से अगरे नर्ववस। से अगरे लाइब को स्लिम आप मैं यह साथ किती हो। Mr. Peters गोड़ी है से वेरी हैं इस पितर इस फोलौबाद थनुड़। जो आनि वास फो लेविस्थेल तो नेवर से विंको Mr. and Mrs. Wright को तो Mr. and Mrs. Wright को जो नाजिक को चिमे की Lewis Hale को वाइफ हो Mrs. Hale Mrs. Hale चाहनी है अलो किती चीट परीचित मियो चाहनी यो मिनी फोस्टर अथपा चाहनी Mrs. Wright सांगा चाहन देह अगारी देहने चिंजान भायको चाहनी ओंचावा को Mrs. Hale को So a neighboring farmer of the right Mrs. Hale is larger than Mrs. Peter's Mr. Mrs. Hale रा Mrs. Peter को बारे माँ चाहनी हामनी कंपेर करादा खरी ओंचावा को अलो ठूलो खालको अलो आए अलो जबाड़ी ताइप को चाहनी बडी बाड़ी को मांचे ओंचावा मिन्स हैल So she is described as more comfortable looking than other women as a comfortable looking के अटा का स्वावनी किशावा उना किशावा खालको जोर्ज एंडर्शन ने जारो बागो चावने चीशोल आएगो चावने आव इस्टोप नजिक आव भाहर सिनु बलाऊं सा एन दो मिस्स पितर्स टेक टेक साई step close to the step she says that she is not called अरी अला अला ऑगारी बौर्षिन ताव मला ठीक चावने चीशोल आएगो चाहिने जारो चाहिने महीं जारो चाहिने जो अला अला ऑगारी जाने गराऊ आउशन जाधीन तस बसे देन जर्ज एंडर्शन आखसेल आग्सेल to confirm if anything has been moved in the kitchen अगा अछिक है। आउरा ऑगे अई है। जर्ज एंडर्सन आग्स कि कि अद्टे कि अधिक है। रही आउरा रही है। तरक शारीफ लाही है। कि अधिक है। है और आउरा लाही। Morin just be see okay move on inhale muss thenlocks Andrews and acts the sheriff to order me if anything has been moved in the kitchen inhale said that even saint Frank to come over early in the morning and make a fire that morning since he was so cold that night sorry इसमा हे लाई नहीं, इसमा अनुछ नहीं, शेरिफ, यह शेरिफ छो, S-H-E-R-I-F-F, नहीं, शेरिफ लाई आराऊंच,ुण सब्स्याई सब्सालियों हुए, यह शेरिफ लाई लाई रिद सब्सालियों। गर्ण को लागी नियाना पार्ण को लागी आगा वाल्दे गर्णू मैरा पठाय को थी ये फ्रांक लाए बांचा। काउंटी एटोर्नी एंग रिली तेल्स दे शैरिफ दा सम्बडी शूद अब बिन लेफ्ट अद दे हाउस अस्टरडी। य मेंशी ठीजी क मैंचा था को बल्क्रां पार्ण को रिछेवरी एंगा थिय। काउंटी एटोर्नी ले ले काला था शैरिफ लेee शैरिफ लेक्त दे शैरिफ धासेल एक्सान केक्तेट्र सॉरी निय। द江 एक्सेंल the attorney's hith to tell him everything that he saw yesterday, when he entered the house the morning before अनि तेस्ट गटना गटेको दिन वियाना सवेरे Mr. Hale चाहिन तो गटना को बारे माचानी ब्रिस्थित माँ लगोशन। Hale said that Harry and he had been going to take potatoes to the town and he had dropped there to see if John Wright also wanted to go in with them on a party telephone। अनि जाने करमा, Harry रा जुन आलू को भारी अरूलिये रा सहर्ती रा जाने करमा, भार्त रमा जन जोन राइट में संगाय जाने की जाने यो पार्टी टेलफोन मने खो यो यो शेर टेलफोन जाने यो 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 तो पार्डी टेल्फोन नरुचाय को बारे मा पहले बंचे का थियो, Mr. ELA, त्या बनि, and what he wanted was peace and quiet, so he decided to talk about it with Mrs. Wright, त्यास कारंडे, अब अब चानि Mr. Wright लेदा, योको याला दिनाई गर शेका चा, इगनर गर शेका चा, अब चानि, Mrs. Wright ले शोच्चु आ अब चानि, हेल बिया सभे रे त्यास कार मा उगाए कांच, त्यास भाम आउस माँ, त्यास भाम आउस माँ, द्या, एटोर्नी, वांटे तो लेसं तू, Mrs. Wright लेटर, अनि, Mrs. Wright को बारे आए बार्शी, Mrs. Wright को पार्ट माँ पार्ट माँ पासिशू चु, अई रेचान त्यां किकी बाय माला भाना वां त्यास हेलाए, त्यास भाट माँ, द्यास भाट है, त्यास भाम आउसू छेयो कहते सिस्छू, नि तो इस वाम आउसयो जास माँ चैर, और तीव बिदा चीरी साके पसी तेवा मिस्टिर भाइट भाइट अनि रेके थिन रहे थीछिए रखाई रहे के थिन rocking in the rocking chair in the kitchen she was weirdly rocking back and forth उनी अगारी पसाड भाइट रहे के थिन रहे के थिन रहे के थिन रहे के रहे था के रहे के रहे है चिर को शायत आले अब ते थीके बेलामा एटर नी ले चानी सोच हैल लाई अनि ते थी बेला ती मिन तयां गए पाशे मिसेस राइड को रियाक्शन कस्तो थियो हो मैं सोच है ते सबसे हैल सेड शी दिद नाट पे एनी अटेंशन वू टू हीम वेन यी पोईंटेड आउट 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 आउ हान बसे राइड करे थी मिसेस राइड ते फिला ले सु हमिसेसवी आएं टी भेलामा न भीय जोन गरमा शांता भाह फेडिक शोच बले। ईड़ की रिपलाड ये शोन वाई रिख राइट अचाना वाई रिख रॉप राइट है वाई रिख राइट रीख राइट थी राइट राइट rightly so she said that he died of a rope around his neck but she did not know how that could have happened so she was in a deep sleep at that time and that time so harry and hell checked out wright's body so hell decided to leave to leave there to leave that there and let mrs wright telling our story to the corner serif then harry went to reverse place where there was a telephone this machine when it's in kira this card nag about him a zankar dino laggy and as you go telephone phone going on a million how are you going phone telephone guerrera callable i don't have a mistress sorry uh make make a conversation with mrs wright about the party telephone she loved and okay and hell and harry were waiting for the corner uh coroner to come he'll try to make conversation with mrs wright about the about the party telephone she laughed and looked suddenly scared then harry the coroner and the serif came i was in table sir mr hells and davos harry's any phone gun of a concert of phone garis ke basholy serif lay lira also this was see george henderson says that they should investigate of you of this was see it so he makes the serif be sure if there is any evidence in the kitchen or the kitchen man kya every answer ki era virus in serif lay henderson levanton so the serif says there is nothing except kitchen stuff for only once a kitchen good bunch ago samagri bike or khasi ke point china vanja so anderson opens the door of a kitchen cupboard filled with a bunch of sticky jelly the drage of a girl in the razz until the kitchen over the razz so mrs peter says that those are jars of preserves broken from freezing cold so just like any only once in game mrs peter dams in the only key once you're into general like you're the the bob put a go watch a go figure about kiko jar just mother i could just support engine do preserves or do they do no songs are too well as anyone's in rain stay mrs wright was worried about it in a door lecture and then the serif mocks that mrs wright has committed a crime is worrying for our preserves a trifle thing i was saying honey using cheese in the the beginning of the jar and broken jar so and it's in the north nasa boy but so this is clear for the mrs wright there in a chinti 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 mahar chani banchin mrs peter le peter chile and a serif le chani kisi gar chagi mrs wright just li apraat gade kosa jo chani rasanthi no kura golai chani athira eki chinti mahar chani the gizhyon chani kisi gar chani the attorney the county attorney adds that mrs wright might have more serious things to worry about sonarani ala kiti buchara abo yenile mrs wright le chinti nahi eka chani serious kura ma chani chinti linnu parni un chava mancha so indication u sqo kya chani pake pani mrs wright le maareko hai na agona chani juna abiyok laksha juna chani mona chani juna araf juna pusti vahisa ki bach ch dijaya araf pusti garna kila lagi evidence haru khajna hu nera tiya nahi ka chani, ogana la viswash shaghi naعم idha evidence pata lagara unala chani dosi khajna garni so hell also says that women worry about trefalse hainna ehe even ni akara tabhza uphani male nda joven ni strict type of person hu and a पुरुष प्रदान आना पुरुष बाला चनी फिलिंग भाय को So, here Hales also says that women worry about मैला आवे यश्ते ही संधिन को आरमा चींता कर्षन मैं आप लादे शुपर येर जस तो ठाने रहाची नो मैला आपको काम आपको काम आपको काम आपको प्रमझात प्रावा बारा वो पनी बोल्च को जो देन एड्येस राउर्ट ओर्टोर्टी तर्टेव्ड देन थेव्यूर्टोर्टी तैवल इन मेंुर्टॉ इटो हैं। । यृटोर्ट गेष रुटेवित में। जिस्केर सकार्टॉ प्रुल मैं। प्रव मुष्राइट वर्डा ऑच कर साथ हरे लेता राड़। गॉर्डाइट पहरे साथ हूहु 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 प्लेटी अप्लाइट जिल्लाम। तो इस्ते का खाल पुरी टावल हुंचा वनिये उधेना आँ नो So Mrs. Hale replies that में चैनल अन फिरी उनी डिफेंस काजे वांचिन का मान्चे का आथाली फोरी हुंचा ना So the county attorney suggests that Mr. Hale is loyal to Mrs. Wright So he asks if the two ladies are friends Mrs. Hale admits that she has not hung out with Mrs. Wright since she has not been in this house for a year So the place is a kind of gloomy place They are a sad type of place The attorney thinks that it is because of Mrs. Wright So Mrs. Hale replies that That is because of Mr. Wright Mr. Wright को कारन ना Then the man decide to investigate the upstairs bedroom and leave the women together a few womenly things for Mrs. Wright in jail अन्य देश्वेसे उन्य आवके गर्शन ता मा थिल लो ताला मा जांचन इन्वेस्टिगेशन गरना रती दी बेला ताला अचनी Mr. Mrs. Hill रा, Mrs. Peters जानी Mrs. Wright को लागी चिन जेल मा लानग लागी के सामना उड़ देयां सो ग्यादर गर्शन जांकलन गर्शन gather few women things for Mrs. Wright in jail Mrs. Hill tells Mrs. Peters that she hates to have men nosing around her kitchen and criticizing things Mrs. Hill says that the guy who was sent to make a fire might have made the towel dirty Mrs. Hill says that the guy who was sent to make a fire is not a fire there is no fire to you, but the guy who was sent to you for a fire just that way Mr. Hill says she again inspects the sticky group in the cabin and manages the messy things and she is distracted and she is distracted and she is distracted and distracted and we are distracted and को गूपक ए सेजल की न सी झाव फो सेaisन म भी हम सी झाव टी टॉरूी खिरूप्ली ख्यूंधंचे है आए के च्यूरल गायो ए वैंगिधॉ ए झाव से सबस्केज न से कोप तो ए तूल को इस्टद्दी कोत है पर दॉह सिंटे रखे जोनी सूर्च हाई मिसस रैना मिससे रखे जेल माँ जन्हेर हाग अकार्डिग अधुरी सिंटि प्रकॉरल मेंूरी 30 years are back and see these words are already the bonnie unmarried thin and general I won't like many foster owners in India they belong in the smart thing that I'm bros of our sugar look at around a get going a convert in get out in mrs. right asked to bring all the clothes to are in jail and once in mrs. right list up a little over neighbor to tell ma so mrs. peter says that she also wants an apron apron the killer so we could our lady number one a kitchen minus we could I will listen to them mrs. hill suddenly serves the door and upstairs and arts mrs. peter's if she thinks mr. right did it honey when your mother girl I want to Matthew to do in a month second or could have our good room clear or could all Amazon into color right there isn't you know how to cover us and keep a company mrs. right lately is a gory another and in a crack and gossip so mrs. peter says that she is not sure okay but all the men think that mrs. right is guilty koi abha kalli garyo thasena tarai manche aru kera manche aru praya sap pali kegarshan the mrs. right nahi dhosi hoa bhaena chani sangha kara rya chan manche so mr. mr. anderson mr. anderson thinks the whole things about mrs. right sleeping through our husbands in strangulation is ridiculous and mr. anderson kikura bhaena sakiraya chanye mandha khiri tish toh mandha khiri husband ko chanye hatiya mandha khiri you know mrs. right chan deep sleep maan thiin asha deep sleep maan chhu banhe ke thiin tiyo kura chani moolachani ridiculous lai reko chha bancha so mrs. hill also thinks that it is worried that mrs. right even evidently slept through the some through somebody putting a rope around his neck aneh arpreko kura mr. right chani panini kenny kena waari kola kena nabirje kola pura manche geally ghaati ma chani dori badhe ra chani ateya ganja chani ka chani ka chani ka chani ka chani chan bhasin shakhi alla so both men both women agree it was an odd way to kill somebody especially when there was a gun in the house toh jva ki tiyo karma gun ba ni thiyo taipo nityo manche la chani dori leo kase maya अच्छम मांचन मुला यह कुरा आर देख रहा इस वनली थिंस्टर एंडर्सन वो यह कुरा Mr. Anderson जिन पतलावन चाहर रहा रहा है So this is only thing Mr. Anderson is missing is a motive He needs some proof that there was some kind of sudden anger or feeling ते कुरा आंगर उंजा के जिन फिलिएंग Mrs. Hill declares that it seems a little mean for the man to be digging out Mrs. Wright's house while she is locked up in the town अच्छम मांचन की मीनी फोस्टर लाइ सहर मां जल मां राहे गोचा उचानी गाव मां गार मां यारना आए रहे गोचा अच्छा क्याव ए ओन्लाई या So Mrs. Peter says that it is their duty इन उनी पसावगज दे बन्छिन अगर निया को दीव डूँ ओ वह है उनी बन आपने काम हो So Mrs. Peter find the pieces of kilt a quilt that Mrs. Wright was working on आप्स्ट दीव कपड़ाग है मीनी बने रे की उंचिन Mrs. Peter ते बेलाम रहे हम अला कः ते साक मा उनी लाहगी रहहे की उंजिन और वर्किण आन अं वर्किण अन्धर्क टैनल यह मिशच राइडीब कील्ट रन्ट !! इस और अओ शेकनल सिज्च inhibitory ठैन्ट और संपती प्रफग raise the hala सुन मिसर्च रो wheat उन्ट confused by so the sheriff walks in and laughs at women for worrying about such thing only is to use something kuramachin chintit bako behera sheriff as a you know yeah my laro I may aru chani khali is the sandhyn kuramachin or girachan and a unhara chan tulo kaam garra chan evidence aru khojnye kaam garra chan tara ay maila aru chani is the sandhyn no garasi kuramachin unhara or girachan kishikha chan so then the men head out to investigate the barn this was in your dinner dinner meal aru anin bairat dira janshan investigation go naku like mrs hale is annoyed that sheriff the sheriff made fun of them hei anin sheriff liya chichi ki ki jayako vachayako dikhe ra chani mrs hale alki di reshamsin so mrs peters apologetically points out that her husband and other men have important things on their mind or get defense karchin bachau karchin aphona husband ko hei anin mrs hale checks out the pieces of the quilt hei quilt hei quilt hei quilt hei quilt hei the quilt hei kabada ako tukra aru hei so only hei chan one of the pieces catches her attention catches her attention because it was it was sion sion terribly hei sion terribly terribly when hei go chani alki di narama kishim ko diyaan bivane kishim ko pieces are here chan ta tis piece of the quilt ma di ma iota piece chan arki narama tari ka bada siyee ko chan yana chila hai ko chan they figure that mrs rite must have been really upset or nervous about something hai hai tiyo karene unhele kye kura guess gara chan bani pakke poni unhele kya nervous bada ki unhe po chan hai hai tiyo kama korene exil chila ma yana the attorney must be looking for such a sudden feeling hai hai attorney kye sudden feeling yada chan mottif yada chan yana kasari unko chani uslea atya gharin tha kye karene tiyo kura pata laga unha khodo chan then mrs hale starts fixing that bad sivin mrs peter reminds mrs hale that they probably should not change anything hai anhi kasta bigrae ko sila kora chan ramasna sila kora chan mera unhele to sila unha kho chan tishe ma mrs peter le bancha features le banchan kye amin ya ko kye chijay traun unha hai so that mrs hale excuses that she can't stand to see such bad sivin tada malai ashtu kura arde hi chan dekhi veen ma chuk bashan sakdi na mila yana pulsa yana yana tila chani ramra banay anu pulsa avani kur agar sin mrs hale and mrs peter finds another key clue that is an empty h Male 2 barcase or ko of us amin now a clear attention to zon it was an art or a rat na case and suddenly in between the cali under in the cupboard ay into her arde description they are not sure if mrs right had a bird only to board kids then he was mismo mrs right live word van ballet ginger money cool alaxan not somehow maxim I a year past understasy and there was a board seller selling canaries with the gaunic halko taura to be ब्याद्धे आये को गित गाउने के खालको चारा जुन ब्याद्धे आये रहे को थिए सवस्तो बाव मां ते वेला उनले टीए की अनल बर्शो बन्छा So Mrs. Right might have about one since she used to, अन्हें गीतगाउने चारा की नेवाने लिन मनना, उन्हें पहला गीतगाउने पाई तीन, उन्हें पहला गीतगाउने सोक्तियो, तो पचिब्याई गार शेकि पाईनन पाईनन, उन्हें पाईनन, and they are worried about the missing bird so they guess the cat might have killed it but there was any cat there since Mrs. Wright was afraid of cat so Mrs. Peters notices that the door of the case seems to have broken and Mrs. Peters felt bad for not visiting Mrs. Wright and Mrs. L felt bad for not visiting Mrs. Wright she admits that she did not come here because the house was depressing so Mrs. L knows that Mrs. Wright was probably really lonely there especially with no kids so Mrs. Hale knows that Mrs. Wright Mrs. Wright is lying in the house and is boring and one of the feelings of her and she does not care about her so she starts filling in the details on how Mrs. Wright was kind of jerk and he was honest he was honest he was an alcoholic he was an alcoholic Mr. Wright so Mrs. Wright might have bought a bird so Mrs. Hale wonders again and what might have happened to the bird so Mrs. Peters guesses that it might have been sick and crooked and Mrs. Hale is again nostalgic and Mrs. Hale is again nostalgic so Mrs. Hale finds a pretty box so Mrs. Hale finds a pretty box so Mrs. Hale finds a dead bird with its neck wrong so Mrs. Hale finds a dead bird with its neck wrong they are scared as they hear the men coming in from the barn so Mrs. Hale hides the box under the quid scaps and the quid scaps the attorney asks the ladies if they have found out if Mrs. Wright was going to quilt or not the quilt and she says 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 and Mrs. Wright replies that Mrs. Wright was going to knot it the attorney asks about the empty bird case and Mrs. Hale replies that the cat the empty bird case how much is her the natural cat the poor the milder the milk is and Henderson asks if there is a cat and she says why does she have the cat and Mrs. Hale reply reply r e p l e s that the cats are superstitious and they live when somebody dies and the cats are superstitious and if some mangen does not kill they are fed वास देजन उनेरो अंद विश्वासी हुँचन तेसकान तेकर आतीया हमड़ा गाईशा कियो जवाब दीजन So, Andrewsson ignores it अन्तिया कुराला मतलब गादाना उन्हेकर कुराला तेच आशोपन दीजन अन् χी घाती गाती होडाऊ चाह अन्हेकर आतीया मतलब गातीं अन्हेकर दीजन They again go upstairs for the ev dungeons again phary evidenceираe के 20 अचेके मेन ऐन्हेकर मत सब्सक्रणी Mrs. Hill tensely observes that Mrs. Wright must have really loved the bird to want to bury it in such a pretty box तो रहाम्र बक्स मां चराला ते राहे को देखेर, उनिले गेस करचन कि Mrs. Rydley तो चरालाए, Mrs. Rydley तो चरालाए, Mrs. Rydley तो चरालाए तो ते लाए, अती देहे रहे ने माया गर्द थीन वहला बन्चन, So, Mrs. Peter recalls how when she was a girl she wanted to kill a boy who killed her kitten with a hatchet, अनि Mrs. Peter ले उड़ा गटना सम्झेचन, उनिले साना हुदा खेरी, जब के उराचन उपकेटाले, उनको जन गर्मा राहे गोजने और आचन किटन लाए, मारे को ते सब्सी उनले अदम रिशूटे को ते सब्सी उनले अदम रिशूटे को त तो घरना उनले सम्झेचन आए, आपनो प्यार भ्सताब ला कसे regation तेला हमार दियो, तेला जन नस्ता घर दियो, जल्स पर्ती को तीक को तो हुदा उनले तो करा सम्झेचन जब केटाइ, मिसेचन रिऑन रिचे आपना इदम टे से पर सम तावी उनले अरना व्ढर Mr. Right, sorry. Mr. Right, listen to the world, I can I got off your side, can I have any Mrs. Right like it down in a teacher a person get down a damn I think it was go wife little get GAGO well I am on point in this can side it will isn't a result you a lot to sort of the hero yeah it's a teacher a lemon Napa Coca-Cola so Mrs. right to use to sing but Mrs. Right killed that to sorry mr. Mr. right kill that to mr. rightly and was in the गाउने जुन काला उंचा, गाउने जुन उंका सीब शाओ, तेसको जुन आत्या गरे गातिया। So, Mrs. Peters says that it is a terrible thing being choked by a rope. It must be similar to how the bird died. So, Mrs. Hale thinks about what it must have been like to live years of nothing and then to have the one that gave you any kind of joy killed. Mrs. Peters remembers that she felt this was after she lost baby when she and her husband. So, when she was a child, she was a child, she was a child, she was a child. So, she was a child, she was a child, she was a child, she was a child. So, we compare the conditions to Mrs. Wright. As when we were almost studying in Dakota, Mrs. Hale remembers how pretty Manifestor was when she sang in the choir. So, she examines that it was a crime that she never came to visit her old friend. So, she was so sorry for that she picks up an unbroken jar of preserves and suggests that they use it to convince Mrs. Wright that none of her jars burst. So, the man come back again. And the county attorney says that everything is clear except for the motive. So, the jury needs everything to be totally clear in the case of women. So, the jury needs everything to be totally clear in the case of women. So, the jury needs everything to be totally clear in the case of women. So, to convict Mrs. Wright, he must explain something the worried way her husband was killed. He says he has got the horses outside ready to go. So, Mr. Anderson wants to stay and hunt for evidence. And he is not satisfied yet. The sheriff asks if the county attorney wants to see what Mr. Peters is bringing to Mrs. Wright. So, with the killed pieces covering the box, all the stops seem harmless and Mrs. Peters is married to the law. Mrs. Peters is married to the law. Peter is married to the law. The men go to check some windows and the women lean into action. And Mr. Peters rips the box from the killed pieces and tries to sew it into her coat. So, she opens the box and starts to grab the dead bird. They hear the men coming back again and Mrs. Hale grabs the makeshift canary coffin and puts it in the pocket of her big coat. The county attorney and sheriff re-interred and the attorney frivolously says that at least the women figure out that Mrs. Wright was not going to kill the killed. So, he asks the lady to remind him how Mrs. Wright was going to finish the killed. He says that Mrs. Wright was going to not eat. Okay. He says that Mrs. Wright is going to kill him. He says, so I'm going to kill you. If you like to kill anyone, he says he was going to kill you. So, I'll have to kill you. Now, I will kill you. He says he and he. झाल झाल